अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel cooking with Nazreen. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं इंस्टेंट और मज़ेदार न्यू OREO cake recipe, जो बहुत सिंपल और इजी है। ये बनकर पाँच मिनट में रेडी हो जाता है। आप इसको कभी भी बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। क्रिसमस, न्यू ईयर पर ये बच्चों को आप बनाकर खिला सकते हैं, उनको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और बन भी ये बहुत कम टाइम में जाएगा। इस रेसिपी को आप मेरी ज़रूर ट्राई करेगा। तो चलिए इस मज़ेदार से न्यू OREO cake की जो रेसिपी है वो स्टार्ट करते हैं, जो बहुत कम टाइम में बनकर आप रेडी कर सकते हैं न्यू ईयर और क्रिसमस पर। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना आप ना भूलें, जिससे मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। इंस्टेंट OREO cake बनाने के लिए हमें क्या क्या सामान चाहिए आप देख लीजिए। इसमें बहुत ज़्यादा कम सामान यूज़ होता है। यहाँ पर मैंने पाँच ब्रेड लिए मीडियम साइज़ की, जो इनकी मैंने जो है इनकी साइड है वो इस तरह काट ली है और आप देखिए इस तरह मैंने इनको रेडी कर लिया है। और यहाँ पर मैंने चार टेबल स्पून जो है वो चीनी यूज़ करी है और यहाँ पर एक चौथाई कप मैं वो एक चौथाई कप मैंने यहाँ पानी डाला है, बहुत थोड़ा सा। और इसकी जो मैंने है चाशनी बना ली है, एक बॉयल बस जब तक चीनी डिज़ोल्व हुई है गैस पे मैंने इसको रखकर एक बॉयल दिया है और इसको मैंने नीचे उतार लिया है ताकि जो इसका कच्चापन है चाशनी का वो ख़त्म हो जाए। उसके बाद यहाँ पर मैंने तीन ओरियो के बिस्किट के पैकेट लिए हैं टेन टेन रुपीज़ वाले। अब हमें इनका क्या करना है, ये जो बिस्किट है इसको हमें बिस्किट अलग करने हैं और जो इसके अंदर की क्रीम है वो हम इस प्लेट में रखेंगे साइड में और बिस्किट बिस्किट इधर सेपरेट करेंगे। इस तरह से देखिएगा मैंने क्रीम जो है बिस्किट से अलग कर ली है तीनों पैकेट की और जो बिस्किट है वो मैंने अलग कर लिए हैं। अब यहाँ पर मैंने मिक्सर जार लिया है छोटा वाला और क्या नाम इसको मैंने बिल्कुल सुखा लिया है, ड्राई कर लिया है, इसमें पानी नहीं होना चाहिए। अब हम जो बिस्किट इसमें डालकर जो वो मिक्स ग्राइंड करेंगे, थोड़ा दरदरा हमें इनको रखना है, बिल्कुल बारीक फाइन नहीं करना है। इस तरह आप देखिएगा मैंने मिक्सर में जो है इसका पाउडर बना लिया है। अब हम जो है केक का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं आगे का। इसके बाद देखिएगा यहाँ पर मैंने प्लेट में ब्रेड रख दी है और उसके बाद जो हमने इसके लिए शुगर सिरप बनाया था वो हम इसके ऊपर स्प्रेड करेंगे अच्छे से। और उसके बाद जो उसकी कोटिंग करेंगे हम, जो ओरियो बिस्किट हमने क्रश किया था, आप बड़ी प्लेट यूज़ करिएगा, अगर इधर साइडों में भी ये गिरता है तो ये बाद में रीयूज़ हो जाएगा। इस तरह हम फर्स्ट लेयर इसकी बनाकर रेडी कर लेंगे। और उसके बाद हम जो दूसरी हमने ब्रेड लिए वो हम इस पर रखेंगे। फिर इस पर भी हम शुगर जो सिरप बनाया है हमने उसका वो हम इस पर अच्छे से डालेंगे। बहुत सिंपल और इजी जो है ये केक की रेसिपी है, आप इसको कभी भी बनाकर ट्राई कर सकते हैं। आपको ये बहुत पसंद भी आएगा और बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा।
इस तरह जैसे मैं फैला रही हूँ, आप भी उसी तरीके से इसको अच्छे से स्प्रेड कीजिएगा चारों तरफ़। फिर हम जो तीसरी लेयर इस पर रखेंगे ब्रेड की। इस तरह आप देखिएगा, मैंने जो है पाँचों लेयरों पे शुगर सिरप और जो चॉकलेट बिस्किट का वो था पेस्ट वो लगा दिया है। अब जो हमारी ब्रेड की लेयर है वो रेडी हो गई है अच्छे से। और ये जो बचा हुआ है बिस्किट का क्रम्स और ये जो शुगर सिरप है, ये हम इसमें मिक्स करेंगे और इसकी जो हम कोटिंग करेंगे इससे मिक्स करने के बाद। इस तरह से देखिए, मैंने शुगर सिरप में जो ये बिस्किट का क्रम्स थे, चूरा था, वो मिक्स कर दिया है और हम इसको अच्छे से पेस्ट बना लेंगे चॉकलेटी। और अगर फ्रेंड्स आपका ये थिक हो जाए बैटर तो आप इसमें थोड़ा सा मिल्क भी ऐड कर सकते हैं चाशनी में, क्योंकि जो शुगर सिरप बच गया था उसी में हमने डालकर इसको हम मिक्स कर रहे हैं अच्छे से। ये अब हमारा रेडी है। अब हम जो है अपने केक की लेयर की इससे कोटिंग करेंगे। इसके ऊपर डालकर अच्छे से चारों साइड से इस तरह से डालकर हम इसकी साइडों को भी कवर करेंगे इसी से ही और ऊपर से भी। आप देखिएगा, इस तरह मैंने जो है केक की चारों तरफ़ से कोटिंग कर दी है, जो मैंने आपको पेस्ट दिखाया था बनाकर शुगर सिरप में। तो देखिए, हमारा जो केक है वो अभी आधा रेडी हुआ है और जो अब हमने क्रीम निकाली थी बिस्किट की, अब हम उनको यूज़ करेंगे इसको डेकोर करने के लिए। मैंने जो केक है वो दूसरे प्लेट में ट्रांसफ़र कर दिया है और आप देखिए कितनी फिनिशिंग से रेडी हो गया है। अब जो मैंने आपको ये चॉकलेट दिखाई थी, जो हमने बिस्किट के अंदर से निकाली थी, वो इस तरह मैं तोड़ तोड़ कर इस तरह छोटे बड़े पीसेस में इसको इस पर से लगा रही हूँ, ताकि जो हमारा केक है वो बहुत ज़्यादा अच्छा दिखे। फ्रेंड्स, ये देखने में ही नहीं, खाने में भी बहुत अच्छा है और INSTANT CAKE है, आप इसको ज़रूर बनाइएगा। अगर आपको कभी केक नहीं मिले तो आप इस केक को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं और ये बच्चों बड़ों सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। इस तरह मैं इस केक को पूरा डेकोर कर दूँगी इससे। तो देखिएगा आप जो बिस्किट की क्रीम थी वो मैंने ऊपर डेकोर कर दी है केक के और हमारा जो क्यूट सा केक है वो ओरियो क्यूट सा केक वो बनकर रेडी हो गया है इंस्टेंटली और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा यम्मी लगेगा आपको। आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, इंशाल्लाह ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और बनाने में भी बहुत ईजी और सिंपल है। आप इस न्यू रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको और बच्चों को बहुत ज़्यादा ये पसंद आने वाला है। तो अगर फ्रेंड्स आपको ये मेरी oreo cake की रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलेगा Cooking with Nazreen। अगर फ्रेंड्स आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन आप ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो मिलते हैं नई नई वीडियो और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।